रिष्टेदार वो लोग जिने तुमारे घर आने का बस एक छोटा सा बहाना चाहिए तुम दुफैर में अपनी प्यारी मीठी नीन लेने जाहिरे होते हो की अरे बेटा मैं थोड़ा पास में ही आया था तो सोचा तुमारे घर आ जाता हूँ पर मैं तो जंगलों में रहता हूँ जंगलों में क्या करने आय थे कही मेरा घर तो जलाने नहीं आय थे जैसे तुमने मेरा फ्यूचर जलाया मेरे घरवालों को मुझे इंजिनिरिंग करवाने का बोल के रिष्टेदारों की पास ने एक भहुत भयानक शक्ती है ये तुमारे मम्मी पाप का दिमाग चेंज कर सकते है बच्चा बोल रहा था कि क्रिकेडर बनना है तो हमने सोचे चलो क्रिकेड एकेडमी जॉइन करवा देटी है भाही साब आपको क्य बच्चे ने बल्ला मारा है कै सर पे नई तो जरा अपना दिमाग लगाईए ये क्रिकेट रिकेट में कुछ नी रखा वो अपने विकास जी की लड़की बोल रहे थी सिंगल बनूंगी कुछ हुआ नी तो अब नुकर नाटक में पेड बनती है मैं हूँ एक जादूई पेड क्या हम ये पेड का रोल हटा सकते है वैसे भी ये नाटक खरगोस और नेवले की जुगल बन्दी के बारे में है और क्या मुगे कोई बताएगा इदर असली नेवला किसने छोड़ा अब हमारी फैमिली में एक रिष्टिदार ऐसा होता ही है जिसे नब हो जोर से ज्याद देने के आदत होती है इसे लगता है कि पूरे भ्रह्मान तो ज्याद ना इसके पास ही है और इनका मन पसंदिन्दा काम होता है लोगों को अड़वाइस देना तुमने टेंद पास करी अब सबजेक कौन सा लेना है वो ये बताएंगे तुमने कॉलेज पास करा अब नोकरी कौन सी करनी है वो ये बताएंगे फैमिली में कोई बिमार है उसका इलाज ये बताएंगे फैमिली में कोई मर गया इलाज इनने बताया था पकड़ो अब करियर चुनते समय ये लोग अपनी टांग भूत अच्छे से अडाएंगे पाप, मुझे गेम बनाने वाला बनना है अरे बैटा, जिंदगी एक पूरा गेम ही तो है भाई साब, आप इसको बनाओ डाक्टर बहुत स्कोप है, मतलब इसकी मा का मुझे रजनी गंदा और कदमों में दुनिया नहीं पाप, डॉक्टर चुनी, पाप, इतनी पड़ाई से तो मजदूर बन जाओंगा में लेकिं डॉक्टर दे मुझे रजनी गंदा, कदमों में दुनिया क्या बात को है अब इस वीडियो की स्क्रिप्ट लिखने वाले को तो चपलों से मार देना चाहिए तुम्हें पता ही रिष्टेदारों की नजरना अपने बच्चे से जादा दुसरे के बच्चे पे होती है कल को अगर कोई कांड भी कर दूगे न तो एक बार को पुलिस को नहीं पता चलेगा लेकिन इन्हें इन्हें जरूर पता चलेगा अरे ओफिसर मेरी दादी जूट बोल रही है मैंने उनकी बद्दी सी से पीट नहीं खुजाई मिस्टर आयू, यू आर अंडर अरेस्ट लेकिन आपके पास तो मेरी खिलाफ कोई सबूत ही नहीं था हाँ, सबूत नहीं था लेकिन अब है, मिलो तुमारे फूफ ऐसे इनने बिजली के खंबे पे चड़के तुमारी क्राइम करते हुए फोटोस खिची है हलाकि वो बात अलग एक हम्मे से नीच उतरते समय इनकी पैंट के साथ चड़ी भी फट गई लेकिन उसका टेंशन तुम मतलो पैंट और चड़ी दोनों सही सलामत दरजी के पास पहुच चुकी है वो सुबह तक रफू करके दे देगा शाम तकुक शाम तक और ये रही तुम्हारी फोटो गिरफतार कर लेजिए मुझे अब जब भी रिष्टिदार तुम्हारे घर आते हैं तुम्हारे मंबि पापा तुम्हें उनसे बात चीट करने गले बोलते हैं और तुम्हें नहीं पता उता क्या बात करनी है इतनी आजीब सिच्वेशन बनती है ना उस समय और बैटे कुछनी अंकल यूही अरे पागल खाने के कैदी हसते ऐसे एक दूसरी को देखके अब कुछ रिसिदार ना तुम्हारे सिदे घर आते हैं और तुम्हें तुम्हारे बच्पन की अजीब से यादे बताने लग जाते था और तेरी माने अंजाने में पंग्जा कोल दिया था वो भी पाच की स्पीट पे मरते मरते बचा था तू उस समय तुम्हारे दिमाग में बस एक ही बात आरी होती है कौन है ये आदमी और बच्पन में ये मुझे क्यों मारना चाता था पिड़े यादे एक बार तू तुम्हारे सथ कभी ऐसा हुआ है तुम्हारा हम से एक चड़ी में बैठे हो और जेल जेसे कटोरे में दाल चावल खारे हो ठंडी ठंडी हवा चल रही है और सब कुछ मस्त चल रहा है लेकिन एक तम से तुम्हारी घर पे दस रिष्टेदार आ जाते हैं अब जरा सोचो उ अब ये रिष्टेदार ने काफी अलग अलग प्रकार के आते हैं जैसे फैमली में कोई बहुत बूरा दादा जी नहीं होता है जिसके दिल की जग भी बैटरी लगी होती है इसे परिवार वाले मरने ही नहीं देते इन्हें कुछ हुआ फट से ऑपरेशन भाई आदा रोब कर रिंग उड़ाने से मना कर रहे हैं क्योंकि अगर कोल्ड रिंग का एक भी बूंद दादा जी की बैटरी पे गिरा तो तुमारा दादा जी टाइम बम की तरह फट जाएगा खैर जो भी कहलो रिष्टेदार हमारे घर से जाते समय अपनी पोटली से थोड़ा धन वो हमें भी देखी जाते हैं भली वो बीस रुपे का लुली नोट हो या सो रुपे का करारा नोट हो पर सवाल यहां पर यह नहीं है सवाल यह है कि रिष्टेदारों किसाद इतनी मारा मारी की बाद क्या वो बीस रुपे का लुली नोट काफी था या नहीं मुझे नहीं पता मैंसा इпрald कीकट से दोस्ति करेगा चले जाओ एहां से तुम्हारा बच्यूरत बच्चा लेकर है जा रहा हो मैं जा रहा हो जा रहा हु जा रहा हूँ बस चले गया कि यह मेरा सेकेंड चैनल और यह मेरा इंस्टी ग्रूम है तो यह commen latest to follow subscribe कर देनाżenia अब मुझे हैं क्योंकि मे झाल झाल